नमस्वार दोस्वों आप शिबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों बदनश्य भी ही होगा जो इशे नजर अंदाज करेगा पूरे दश कडूर की लोटरी लगने वाली है जे दोस्वों हम आप शिबी को बता दें कि आज की इस वीडियो में हम जो बात बताने वाले है दोस्तों ने भूल कर भी मिश्बत किजीगा कि दोस्तों यह आपके कर्मों का फल है जो कि इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं जो दोस्तों आपको विटादे कि इस वीडियो में हम जो जाकारी देने वाले हैं अगर आप इन्हें शुन लेंगे तो दोस्तों 10 कडोरों का लोटरी आपके हाथों में होगी जिसे दोस्तों आप श्रवी का जीवन पूरी तरह बदल जाएगा जी दोस्तों इसलिए आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और शुरूश लेकर अंत तक बिल्क विशेज बातों का धियान रखना बहुत ही ज़्यदा वुश्यक हैं कि Videoi-Lo tummy चार बातें---- जोकी आपको आपकी जुनकाल में आगे नहीं बलकि पीछे लेकर जा रही है और इख सलती आप की जुनकाल में लगधार पeddरी नहीं है तो दोस्तों आजके इस वीडियो में हम जो बात बताने वाले हैं दोस्तों आप उन्हें बिल्कुल ही ध्याश दोनीगा उश्य फेल दोस्तों जो भी भगवान शुनिदेव के शच्चे भकते हैं दोस्तों वीडियो को एक पैरा श्लाइक जरू करें और कमेंट बॉक्स में शच्चे मन्से जय शुनिदेव जरू के जुनकाल में आपकी कुंडली में तीन बड़े गणों का मिलन सार हो चुका है जिनके कारण दोस्तों धन लक्ष्मी योग गज किसरी योग और शर्वाट सुद्री नाम के बड़े शुवयोग बनने वाले हैं जिनके कारण दोस्तों आप शवी को बता दे कि आने वाले जिसल को में आपको धन कमाने के अनेक मोगे मिलने वाले हैं आपको बहुत जनकाल से शवी परकार की प्रेशानियां खत्म होने वाले हैं एकguru को कुंडली के लिए उक यह रदान के पूरे जीवन को बदलने वाला शावित होगा दोस्वों एक प्रकार शुक है या वर्दान आपके कर्मों का ही फल है दोस्वों पिछले शमेशे आपने जुनकाल में लगतार दुख जल रहे हैं परिशानियां जल रहे हैं और तमाम प्रकार की मुश्युपतों को जहलते हुए अप दोसवों इनीक की वज़ेश दोक्रम के देवता है दोस्वों आपके कर्मों को देख कर आपको बहुती बड़ी खुश्टम्र चमय देने पूरा जीवन शमर जाएगा जे दोसों शाति आपको बिता दें कि धन्से जोड़ी आरतिक टंग्या आपके जनिकाल में चल रही थी दोस्वों याशी में वो भी शुमापत होने वाली है कि कोई धन लक्षमी योग के कारण दोस्वों आप शब की जुनकाल में लाप के कई मोके खुलने वाले हैं धन की आवग आपकी कुंडली में बढ़ती हुई दिखाई दरही है जिए दोस्तों और इनके कारण आप शबी का जिवन काल में बहुत यह अच्छे अच्छे बदलाव होंगी तो दोस्तों आपको अपने करपशे कोई भी गलती नहीं करनी है और दोस्तों आज के वीडियो म में इन लाब को उठाना है तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना ही पड़ेगा जिए दोसों क्योंकि अगर मुकाम बड़े हैं तो दोसों मेहनत भी करनी पड़ेगी जिए दोसों यह बात अतीश शत्य है इसलिए वीडियो को थोड़ा सभी स्क्रिप ना करें और इन्हें अंत तक बिल्कुल ही ध्यांश देखिएगा तो आई दोसों बात करते हैं कि अब कौन-कौन शे बड़े बदला होंके कौन-कौन शे खुशकबर मिलेंगी आपका लव लाइफ स्वास्त केरियर और पारिव जोन में कौन-कौन शे बड़े शुधार आ ने वाले हैं कोई बैतरी उपलवदी भी हाशिल होने वाली है और इसको प्रावन दोस्तों येश्में अगर आपकी सावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों येश्में आएके साथ-साथ खर्चे की इतिती भी रहेगी जिसके वज़शे बचत भी नहीं हो पाएंगी अप आपकी अपनी जीत के वज़शे ही कोई दिक्कत खड़ी हो शकती है इसकी अथा तो येश्में इनसे आपको रहने वश्यकता होंगी और इसकी प्राहतों येश्में आपको लिए आपको बदा दें की काम से समद्दित जो भी परगति की आपको अपेक्छा थी वह प्रगत क्या उशक्ता हों कि और इसको फ्रांदो से यश्व में आपको बता दें कि दोस्तों आपको अंदर बहत्री शकार्तम उर्जा भी लेगा उर्जा का आप यश्य में महसुत भी करेंगे जदा लाब की शमावना नहीं है प्रांदो दोस्तों आप अपना बजट संतुलित रख सकते हैं तो यह में आपको भी अपने वैवार में कुछ बदलाव लाने की जरत होंगी गुस्ते वापित जलबाजी को बजाए स्चांती पुर्ण तरीके से प्रस्तितियों को सुल जाने का प्रयाश करें दोस्तों यह आपके लिए बहतर शावित होंगे और इसको अचानक हुई मुलाकात भी आपको यहां से में आनंद देने वाली है और इसको फ्रांद दोस्तों यह आपके लिए उसे मूंखे आपको बता दें कि दोस्तों आपकी लोग पिरिता के शाथ साथ साथ जम्प संपर्क का दारा भी यह में बढ़ने वाले हैं आपका श्रिध अपने नकार्तमक बातें आपके उपर हावी होने के विज़शी आपके मनोगल में अभी कुछ कमील आशकती है तो इस बात का ध्यान रखें और यह में अपना आत्मिश्वाद बना कर रखने का प्रयाश करें अपने अंदर शकार्तमक्ता बनाई रखने के लिए आपको आपके लिए समयोंगे आपको बता दें कि आपर बढ़ रहे मानुश्विक धनाव के कारण आप उनी शमता के उनुशार काम नहीं कर पाएंगी और नहीं किश्वी बात पर पूरी तरह अपना ध्यान दे पाएंगे तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखें और अधिकतर शम समचार भी देने वाली है शंतान से समद्द कोई महत्पून कारी शंपन होने की वीशंभाव ना है पिछले को शमय से चल रहे खराप समंदों में अभी सुधार आएगा समाजिक या धार्मिक यात्रा समद्द कोई प्रग्रेम भी बढ़ सकता है इसको प्राहत दोस्तों य अगर किसी से कोई प्रोमिस किया है तो उसे अवश्भ पूरा करें अने था आपके शोई पर आ चासकती है इसको प्राहत दोस्तों यह में आपके दोरा ली हुए निरले को लोगोत हो विरोत क्या जा सकता है उनके विरोत को बिटाने के लिए उनकी भी बातों को समझना कि अंत में आपका दिखतर कामकाज जो है आसानी शेप पूरी भी होंगे इसको प्रांदोसे यह में आपकी केरियर को लेकर पात करें तो यदी भागिदारी में कोई ववशाय शुरू करना चाहते हैं तो दोस्तों ववशाय समधी जानकारी आपको प्राप्त करने की आवश् सकता होंगी जिससे और अधिक बहतरन परिणाम आपको प्राप्त हो सके दोसों ध्यान रखें कि यह में कुछ कानुनी अत्वा निवे श्रमंदी जटिलताओं का स्वामना भी करना पर सकता है और इसको प्रांदोसे यह में आपके केरियर के लिए आपके ववशाय के लिए आपको बता दे कि दोस्तों वाईशाइ में यूजो समय है आपके लिए मार्केटेंग सब्समें कामों को निफटाने का उच्यत समय होंगा कुछ ठोश निरले भी आप लेने में यंश्में कामयाब रहेंगे प्रफों निवे श्रमंदी कारियों को अस्तगीद रखें यसम नोकरी में ऑफिश का महौल भी यह में शकारत्मकर रहने वाले हैं और इसको प्रांदोस्तों यह में आपके केरियर के लिए जो सबहूंगे आपके वाविशाय के लिए आपको बता दें कि दोस्तों कारे चित्र में आपका पूरुन नियंतरन वह फिर वच्छासू बना रहे और इनके वाज़ा से घर पर भी आपको देरी से जाना पड़ सकता है और इसको प्रांदोस्तों यह में आपके केरियर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों यह में वाविशाय तथा नोकरी दोनों जगहों पर अपनी कारे परणाली में आपको कुछ परिव लगर बात करें अर्थात आपके पारिवरिक जीवन की तो दोस्तों यह में परिवार के शाथ शोपिंग तथा डिना राधी में समय उतित होगा प्रेम शमनों को पारिवरिक श्विकृती मिलने शे और अधिक नदी की आम पढ़ने वाली है और इसको प्रांदोस्तों यह म बनना शूरू हो जाएंगी बच्चों के अनुशवासे तथा ववैत्ति बने रहने के विज़से तानाव आपका यश्मिर होगा और इसको प्राहद दोसरे यश्मिर आपके लिए सम होगे आपके लवलाईप के लिए जो समय होंगे आपको बता दे कि पती पत्री मिलकर परिवार तथा बच्चों से समझेद मसलों पर विचार विमर्ष करें तो काफी हद तक शुमस्या का निवारन होगा तदा घर का महौल भी इसे खुशनमा बना रहेगा और इसको प्राहण दोस अगर आप साभवधने को रखेंगे तुष्वास आपका ठीक होगा परंतु अपने इम्मून सिस्टम को मजूद बनाकर रखने का प्रयास करें दोस्तों ही अरविदिक जीज्जों का अधिक जदिक सेयन के सेवन करें इंसे आपका स्वास बंगा रहेगा और इसको प्राह में अत्यदिक कारवार की विज़े से शार्रिक और मानस्विक धकान भी आपको रह सकती है कुछ समय अपने व्यक्तित कारियों में व्यक्तित करें इनसे आपको सुकून मिलेगा और आपका स्वास्त बहतर होगा